Brought you by Candid.
Redness, irritation, sweat rash और फंगल इन्फेक्शन जैसे चार स्किन प्रॉब्लम्स का एक एक्सपर्ट सोल्यूशन। अब रहो अनस्टॉपेबल Candid Dusting Powder के साथ। डॉक्टर्स का सुझाया नंबर वन ब्रांड।
जब देश की संसद में गाली दी जाने लगे तो समझ जाइए कि कुछ गड़बड़ है। जब नेताओं के धर्म पर टिप्पणी की जाने लगे, उन्हें आतंकवादी जैसे शब्दों से नवाजा जाने लगे, तो समझिए कि चुने हुए प्रतिनिधि अपनी राह से भटक गए हैं। उन्हें कोर्स करेक्शन की ज़रूरत है, उन्हें आचरण के करेक्शन की ज़रूरत है। और आज के शो में हम इसी पर बात करेंगे। संसद में कल रात हुई भद्दी हिंसक घटना की बात करेंगे, तफ्तीश करेंगे लोकसभा स्पीकर द्वारा की गई कार्रवाई की, और साथ ही बात कनाडा की कि कैसे जासूसों की गैंग ने मिलकर भारतीय एजेंसियों और अधिकारियों पर आतंकवादियों की हत्या का ठीकरा फोड़ा और इस पूरी भसड़ में कलाकार कैसे फंस गए। लेकिन आगे बढ़ने से पहले जान लेते हैं दिन के कुछ ज़रूरी अपडेट। पहला अपडेट लोकसभा चुनाव के पहले हुए गठबंधन को लेकर। Bharatiya Janata Party और जनता दल सेकुलर का गठबंधन तय हो गया है। इसको लेकर तस्वीरें भी आईं। भाजपा के अध्यक्ष जेपी नड्डा ने तस्वीरें लगाई। इसमें थे नड्डा, गृह मंत्री अमित शाह और कर्नाटक के पूर्व मुख्यमंत्री एच डी कुमारस्वामी। कहा गया कि हमें खुशी है कि जेडीएस अब एनडीए का पार्ट है। दूसरा अपडेट प्रधानमंत्री Narendra Modi को लेकर। इस समय वो पहुंचे हैं भारत मंडपम, वही भारत मंडपम जिसे जी ट्वेंटी समिट के लिए तैयार किया गया था। वहां उन्होंने क्या कहा, सुनिए।
दूसरी तरफ जी ट्वेंटी, ऐसा तो नहीं है कि कमियां नहीं रही होगी, ऐसा तो नहीं है जो चाहा था उसमें 99 100 के नीचे रहे नहीं होंगे, कोई 94 पहुंचे होंगे, कोई 99 पहुंचे और कोई 102 भी हो गए होंगे। लेकिन कुल मिलाकर के एक क्यूमुलेटिव इफेक्ट था। वो इफेक्ट देश के सामर्थ्य को, विश्व को उसके दर्शन कराने में हमारी सफलता थी।
आपने प्रधानमंत्री का भाषण सुन लिया, आपने राजनीतिक गतिविधियां सुन ली, नए गठबंधन सुन लिए, लेकिन आज की बड़ी खबर क्या है? आज की बड़ी खबर है भाजपा के दिल्ली से सांसद Ramesh Bidhuri का भद्दा आचरण और उत्तर प्रदेश से आने वाले बसपा सांसद दानिश अली पर की गई भद्दी टिप्पणी। इन सब के बारे में विस्तार से बात करेंगे। नमस्कार, Saurabh Dwivedi नाम है हमारा और आप देखना शुरू कर चुके हैं The Lallantop Show. भड़वा, कटुआ, मुल्ला, उग्रवादी, आतंकवादी, मुझे ये शब्द कहे गए। इस महान देश के लिए एक अल्पसंख्यक सदस्य और एक चुने हुए सांसद के तौर पर मेरे लिए ये बहुत दिल दुखाने वाली घटना है, खासकर तब जब ये घटना नए संसद भवन में आपके नेतृत्व में हो रही है। ये शब्द अमरोहा से बसपा सांसद कुंवर दानिश अली के हैं। उन्होंने लोकसभा स्पीकर को चिट्ठी लिखकर सांसद Ramesh Bidhuri के खिलाफ जांच करने की मांग की। इसके अलावा उन्होंने पत्रकारों से भी बात की, सुनिए।
पूरा देश शर्मसार है।
मैंने स्पीकर साहब को चिट्ठी लिखी है, कार्रवाई की मांग की है और कार्रवाई बीजेपी भी जानती है कि कैसे होती है। बीजेपी ने, सरकार ने पिछले ही सेशन में लीडर ऑफ अपोजिशन को सस्पेंड कराया था। अगर जो पिछले सेशन में जिस आधार पर लीडर ऑफ अपोजिशन सस्पेंड हुए थे वो भाषण और कल का भाषण कंपेयर कर लिया जाए, बाकी ये स्पीकर साहब का अधिकार है, उनके अधिकार क्षेत्र में मैं कुछ नहीं कह सकता। पूरे देश ने देखा है, पूरी दुनिया ने देखा है क्या हुआ है। लोकतंत्र में विश्वास रखने वाला हर व्यक्ति शर्मसार है।
कल यानी 21 सितंबर को स्पेशल सेशन के आखिरी दिन लोकसभा में देश के वैज्ञानिकों और चंद्रयान की उपलब्धि पर बात हो रही थी। तभी एक सांसद अपनी सीट से खड़े होते हैं। ये हैं सत्ताधारी भारतीय जनता पार्टी के Ramesh Bidhuri, लोकसभा क्षेत्र दक्षिणी दिल्ली। लोकसभा क्षेत्र इसलिए साफ-साफ बोल रहा हूं ताकि इस लोकसभा के वोटरों के कान भी खड़े हो जाएं आगे आने वाली बातें सुनकर और उनकी चेतना पर दस्तक हो। ये Ramesh Bidhuri अपनी सीट से खड़े हुए अपना भाषण पढ़ना शुरू किया। इस समय चेयर पर बैठे थे कोडिकुन्नील सुरेश, केरल से आने वाले कांग्रेस के लोकसभा सांसद। लोकसभा और राज्यसभा में अक्सर ऐसा होता है कि स्पीकर अपनी कुर्सी से कुछ देर के लिए उठते हैं तो किसी वरिष्ठ सांसद को उस कुर्सी पर बिठाया जाता है। तो बिधूड़ी जब बोल रहे थे तो विपक्ष की बेंच से हल्ला हो रहा था। यूपी के अमरोहा से आने वाले बसपा सांसद कुंवर दानिश अली की आवाज तेज सुनाई दे रही थी। Ramesh Bidhuri को शायद पढ़ने बोलने में दिक्कत हुई होगी। बिधूड़ी ने दानिश अली को गाली दी। गाली देते देते वो विशेषणों का इस्तेमाल करते, उग्रवादी, आतंकवादी जैसे विशेषण। यही वो गालियां हैं जो अभी हमने आपको ऊपर बताई। कुछ सेकंड तक देश की संसद में हुए इस घटनाक्रम को लाइव भी देखा गया। फिर जिसकी संभावना लग रही थी वैसा ही हुआ। Ramesh Bidhuri का वो हिस्सा सदन की कार्रवाई से एक्सपंज कर दिया गया, हटा दिया गया। अब वो हिस्सा टीवी चैनलों पर नहीं चलेगा, खबरों में नहीं प्ले होगा कि वर्बेटम शब्दशः क्या कहा गया। संसद की कार्रवाई से हटाए गए हिस्से के साथ ऐसा ही होता है। लेकिन प्यारे दर्शकों, Ramesh Bidhuri ने जिन गालियों और शब्दों का इस्तेमाल किया, अगर वो सदन की कार्रवाई से हटाए गए ना होते तो भी शायद हम आपको वो शब्द नहीं सुना सकते थे। लेकिन फिर दानिश अली ने लोकसभा स्पीकर को चिट्ठी लिखकर उसे सोशल मीडिया पर शेयर कर दिया। ये ऐसे शब्द थे जो किसी धर्म विशेष के व्यक्ति को अपमानित करने के लिए कहे जाते हैं, ऐसे शब्द जो किसी व्यक्ति को या किसी धर्म को आतंकवाद से जोड़ते हैं। इतना घुमाकर क्यों कहें, ऐसे शब्द जो देश में अक्सर अल्पसंख्यकों, खासकर मुसलमानों को अपमानित करने के लिए कहे जाते हैं।
अब आप देखिए, जब ये घटना हुई तो कार्रवाई क्या हुई। सूत्रों के मुताबिक लोकसभा स्पीकर ओम बिरला ने बुलावा भेजा, Ramesh Bidhuri हाजिर हुए, चेतावनी दी गई। क्या चेतावनी? अगली बार ऐसा करोगे तो कड़ी कार्रवाई होगी। चेतावनी देने के बाद छोड़ दिया गया। सदन के भीतर तो ये कार्रवाई हुई, बाहर भाजपा ने Ramesh Bidhuri को कारण बताओ नोटिस जारी कर दिया। आपके मन में ये सवाल उठेगा, कौन है Ramesh Bidhuri जिन्हें सिर्फ एक चेतावनी के साथ छोड़ दिया गया? हमने बताया दक्षिणी दिल्ली से लोकसभा सांसद दूसरी बार के भाजपा नेता, पर पूरी कहानी क्या है? इस वक्त आपकी स्क्रीन पर एक दस्तावेज दिख रहा है। ये चुनावी हलफनामा है Ramesh Bidhuri का, जिसे उन्होंने 2019 के आम चुनाव के वक्त पर्चा भरते वक्त दाखिल किया था। इसमें Ramesh Bidhuri ने बताया कि वो बीकॉम और एलएलबी डिग्री धारक हैं। इसी शपथ पत्र में उन्होंने बताया कि उनके खिलाफ दो आपराधिक मामले लंबित हैं। एक मामले में आईपीसी की धारा 323 और 34 का जिक्र है और दूसरे में 500 और 502 का। आगे बढ़ें इससे पहले इन धाराओं के बारे में जानते हैं। धारा 323 यानी जानबूझकर किसी को स्वेच्छा से चोट पहुंचाना। धारा 34 जब कई लोग समान इरादे से किसी आपराधिक कृत्य में शामिल हों। 500 और 502 मानहानि से जुड़ी धाराएं हैं। बिधूड़ी के हलफनामे को खोजते हुए हमें इंडियन एक्सप्रेस की 2019 की एक खबर भी दिखी, जिसके मुताबिक 5 जुलाई 2019 के दिन दिल्ली हाईकोर्ट ने बिधूड़ी से उस याचिका पर जवाब मांगा था जिसमें उन पर चुनावी हलफनामे में एक आपराधिक मामले के जिक्र न करने का आरोप लगा था। ये याचिका 2019 के चुनाव के दौरान आम आदमी पार्टी के नेता राघव चड्ढा ने दायर की थी। 2019 के चुनाव में Ramesh Bidhuri और राघव चड्ढा दक्षिणी दिल्ली की सीट पर एक दूसरे के प्रतिद्वंदी थे। जीत बिधूड़ी की हुई थी। 2019 के चुनाव में भी Ramesh Bidhuri ने दक्षिणी दिल्ली की सीट से चुनाव लड़ा था बीजेपी के टिकट पर और जीत कर पहली मर्तबा संसद पहुंचे थे। इससे पहले वो तीन बार दिल्ली की तुगलकाबाद सीट से विधायक भी रह चुके हैं। Ramesh Bidhuri के साथ विवादों का कीवर्ड पहले भी जुड़ा है। 2019 की इंडिया टुडे की रिपोर्ट बताती है कि 31 अक्टूबर 2018 के दिन एक कार्यक्रम में बिधूड़ी पर अपनी ही पार्टी कार्यकर्ताओं के साथ मारपीट और दुर्व्यवहार के आरोप लगे। बिधूड़ी का नाम साल 2021 में ही विवादों में आया। महीना सितंबर का ही था। वो दिल्ली में आयोजित आरएसएस के एक कार्यक्रम में पाकिस्तान के तत्कालीन प्रधानमंत्री इमरान खान को खरी खोटी सुना रहे थे और तभी बिधूड़ी ने कहा, जहां भी मुस्लिम बहुमत में आ जाते हैं वहां हिंसा होती है, रक्तपात होता है। ये है Ramesh Bidhuri, जिनके खिलाफ उन्होंने बयान दिया। कुंवर दानिश अली, उनके बारे में भी जान लीजिए। यूपी के हापुड़ में पैदा हुए दानिश ने अपने पॉलिटिकल करियर की शुरुआत जनता दल सेकुलर पार्टी की ओर से की और पार्टी के महासचिव बने। 2019 के चुनाव के वक्त दानिश अली मायावती की पार्टी बसपा में शामिल हुए। बीएसपी ने उन्हें अमरोहा से टिकट दिया और वो जीत कर संसद की दहलीज तक पहुंचे। पिछले महीने यानी अगस्त में भी दानिश अली का नाम खबरों में छाया था, जब अमरोहा में एक शिलान्यास कार्यक्रम के दौरान दानिश अली और एमएलसी डॉक्टर हरि सिंह ढिल्लों के बीच भारत माता की जय को लेकर तीखी नोकझोंक हुई थी। अब नेताओं की भूमिकाओं से खबर पर लौटते हैं और संसद का ट्रेंड देखते हैं। अगर हाल फिलहाल में सांसदों के निष्कासन का सिलसिला देखें तो इसमें कांग्रेस के अधीर रंजन चौधरी का नाम आता है, तृणमूल कांग्रेस के डेरेक ओब्रायन का नाम आता है, आम आदमी पार्टी के संजय सिंह का नाम आता है। ऐसे कई नाम जो भाजपा से नहीं जुड़े हैं और उन्हें संसद में मिसकंडक्ट के लिए निष्कासित कर दिया जाता है, लेकिन Ramesh Bidhuri को निष्कासित नहीं किया जाता। फिर से सुन लीजिए उन पर क्या एक्शन होता है। उन्हें अभी तक की जानकारी के मुताबिक, अभी तक के अपडेट्स के मुताबिक चेतावनी देकर छोड़ दिया जाता है कि अगली, अगर अगली बार ऐसा कुछ हुआ तो कड़ी कार्रवाई झेलनी पड़ेगी। बहस इस पॉइंट से आगे जाती है। रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह माफी मांगते हैं। अखबारी खबरें बताती हैं कि राजनाथ सिंह ने स्पीकर, डिप्टी लीडर और सदन से Ramesh Bidhuri के बयान के लिए माफी मांगी, लेकिन बिधूड़ी ने क्या कहा? कुछ नहीं, माफी नहीं मांगी, अभी तक तो नहीं। इंडिया टुडे से बातचीत में उस मुद्दे पर कोई भी कमेंट करने से मना कर दिया। बहाना क्या गिनाया? सदन के अंदर की बात है, उस पर बाहर बात नहीं कर सकते। लेकिन घटना के बाद वो ट्वीट जरूर कर रहे हैं, कभी नारी शक्ति वंदना बिल पर, कभी फ्री हेल्थ कैंप की जांच पर, कभी Narendra Modi सरकार की उपलब्धियों पर। उन्हें प्रेरणा बताकर वो ट्वीट कर रहे हैं। लेकिन Ramesh Bidhuri को कभी ये नहीं लगा कि Narendra Modi से सीख ले लेनी चाहिए। वो चाहते तो प्रधानमंत्री Narendra Modi जैसा धैर्य बरत सकते थे। टोके जाने पर Narendra Modi संसद में कटाक्ष करते हैं, वो भी कर सकते थे। कटाक्ष, व्यंग, ये स्वीकार्य है। वो Narendra Modi की बात भी मान सकते थे जो नई संसद में पहले भाषण में प्रधानमंत्री ने कही थी। सांसदों के आचरण को लेकर कि आपका आचरण तय करेगा कि आप संसद में सत्ता वाली साइड में बैठेंगे या विपक्ष वाली साइड में। और बात सिर्फ जीत की नहीं है, क्योंकि जीत से सब कुछ सही नहीं हो जाता। बिधूड़ी ने बात नहीं मानी, अनुसरण नहीं किया। स्पीकर ओम बिरला के व्यवहार आचरण को लेकर दी गई हिदायत को भी अपने जहन में नहीं रखा। Ramesh Bidhuri ने गाली दी और इसके आगे कोई भी सफाई बयान देने से इनकार कर दिया, बहाना बना दिया। उन्होंने बहाना गिना दिया, लेकिन जनता सोशल मीडिया से लेकर हर जगह पूछ रही है कि भाजपा के सांसद रविशंकर प्रसाद वरिष्ठ सांसद हैं, दशकों का अनुभव, डॉक्टर हर्षवर्धन दशकों का अनुभव, उनके पास क्या बहाने होंगे? क्योंकि Ramesh Bidhuri जब Loksabha में खड़े होकर पूरे सदन और पूरे देश के सामने ये असभ्य भाषा बोल रहे थे, उनके ठीक पीछे बैठे डॉक्टर हर्षवर्धन और रविशंकर प्रसाद हंस रहे थे। ये शर्मनाक रवैया है। ये रवैया तब और शर्मनाक लगता है जब आप देश की केंद्रीय कैबिनेट का हिस्सा रह चुके हों। आपके पास क्या बहाने हैं माननीय? हर्षवर्धन की प्रतिक्रिया आई। एक्स उर्फ ट्विटर पर उन्होंने पोस्ट लिखी, कह रहे थे कि चांदनी चौक की ऐतिहासिक गलियों में फाटक तेलियान तुर्कमान गेट में पैदा हुआ हूँ, अपने मुस्लिम दोस्तों के साथ खेला है। मैं चांदनी चौक के प्रतिष्ठित निर्वाचन क्षेत्र से सांसद के रूप में जीतकर खुश हूँ और यदि सभी समुदाय के लोगों ने मेरा समर्थन नहीं किया होता तो ऐसा कभी संभव नहीं हो पाता। फिर हर्षवर्धन ने कहा कि लोगों ने मुझे इस दुर्भाग्यपूर्ण घटना में बेवजह घसीटा, जहां दो सांसद सदन में एक दूसरे के खिलाफ असंसदीय भाषा का इस्तेमाल कर रहे थे। सच बात तो यह है, उस शोर शराबे में मैं स्पष्ट रूप से कुछ भी समझ नहीं पा रहा था। इस बयान पर ध्यान दीजिए। अब यहाँ हर्षवर्धन ने एक महीन सी बात कही। बात यह कि दो सांसद सदन में असंसदीय भाषा का इस्तेमाल कर रहे थे। क्या दानिश अली भी भद्दी भाषा इस्तेमाल कर रहे थे, गाली दे रहे थे या असंसदीय भाषा का इस्तेमाल कर रहे थे? कहाँ पर लकीर है, शब्द क्या थे? अभी तक कोई खबरें नहीं आई। भाजपा की तरफ से दानिश अली की भाषा पर कोई शिकायत नहीं आई। आएगी तो हम उसके बारे में भी आपको जरूर बताएंगे, पर सवाल पूछे जाएंगे। लोकसभा स्पीकर की कुर्सी पर बैठे व्यक्ति से भी उस समय बैठे थे केरल से आने वाले कोडिकुन्नील सुरेश। वीडियो में साफ दिख रहा है, जिस समय Ramesh Bidhuri gali दे रहे थे उस समय कोडिकुन्नील सुरेश विपक्ष वाली साइड को शांत करा रहे थे। उनका चेहरा और ध्यान सत्ता पक्ष वाली साइड कम था, लेकिन यहाँ पर उन्हें एक बेनिफिट ऑफ डाउट भी कई एक्सपर्ट दे रहे हैं कि भाषा का बेनिफिट, कि वो केरल से आते हैं तो संभव है कि उन्हें हिंदी में उतनी दक्षता ना मालूम हो, या मालूम भी हो तो हो सकता है कि उन्हें अच्छे तरीके से उसके डिक्शन ना पता हो, उतने अच्छे से तो नहीं ही पता होंगे जितने से Ramesh Bidhuri को आते हैं। हम लोगों को पत्रकारिता में जब लीगैलिटी के बारे में सिखाया जाता है तो बताया जाता है कि सदन के अंदर जो कार्रवाई एक्सपंज हुई उसको रिपोर्ट नहीं करते, लेकिन दानिश अली ने अब चिट्ठी डाल दी तो बात सामने आ गई है। दूसरी बात हमें बताई जाती है कि सदन में चेयर पे जो व्यक्ति बैठा है उसके फैसलों पर सवाल नहीं उठाया जाता, पर सवाल है कि पूछे जा रहे हैं, प्रतिक्रियाएं भी आ रही हैं, विपक्ष के तरकश में तीर है। सबसे पहले आप सुनिए राजद से राज्यसभा सांसद मनोज झा को।
मैं तो बिधूरी जी को इसके लिए दोषी मानता ही नहीं हूं। मैं इसलिए दोषी नहीं मानता हूं कि इस तरह की जुबान को शह कौन दे रहा है, कौन सी पार्टी दे रही है। मैं दुखी जरूर हूं एक सांसद के रूप में, लेकिन मुझे आश्चर्य नहीं हुआ। और इसी में आप इस प्रकरण को समझिए कि एक सांसद अपने फेलो सांसद के लिए किस तरह की जुबान का इस्तेमाल कर रहा है।
तृणमूल से लोकसभा सांसद महुआ मोइत्रा की भी प्रतिक्रिया आई। निशाना Narendra Modi और ओम बिरला पर रहा। एक्स प्लेटफॉर्म पर उन्होंने लिखा कि Narendra Modi ने देश के मुसलमानों को डर में जीने के लिए बाध्य कर दिया। साथ ही ओम बिरला से कहा कि क्या हुआ सर, अब मर्यादा गरिमा भूल गए, शर्मनाक। वो ओम बिरला द्वारा चेतावनी देकर छोड़ दिए जाने पर टिप्पणी कर रही थी। और यहीं पर बात दानिश अली की पार्टी बसपा की प्रमुख मायावती की भी आई। ट्विटर पर उन्होंने लिखा, जिसे अब एक्स कहते हैं, कि समुचित कार्रवाई न करना दुखद है। कश्मीर से नेशनल कॉन्फ्रेंस के लीडर उमर अब्दुल्ला की प्रतिक्रिया भी आई। उन्होंने कहा, ये दिखाता है कि भाजपा मुस्लिम समाज के प्रति क्या सोच रखती है। सपा की तरफ से समाजवादी पार्टी के मुखिया और उत्तर प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री अखिलेश यादव का बयान आया। उन्होंने कहा कि दानिश अली पर टिप्पणी के बाद मानहानि का दावा अगर हो रहा है तो हमें उम्मीद है कि उन्हें न्याय मिलेगा।
Bharatiya Janata Party के केवल एक नेता के ऐसे विचार नहीं हैं। अगर हम पुराना उठा करके देखें तो बहुत सारे नेता ऐसे मिलेंगे जिन्होंने न जाने कितनी अनपार्लियामेंट्री लैंग्वेज में उन्होंने टिप्पणियां की हैं। इनको हमेशा हमेशा के लिए पाबंदी लगा देनी चाहिए।
पूरी पाबंदी इन पर हो जिससे कि ये चुनाव भी न लड़ पाएं। ऐसी पाबंदी लोकसभा को इनके ऊपर लगानी चाहिए।
ये देश के वो लोग हैं जो संसद में बैठते हैं तो देश को भरोसा होता है कि हमारे लिए कानून बनाएंगे, हमारे हितों का ख्याल रखेंगे, उन संवैधानिक मर्यादाओं का, उन मूल्यों का ख्याल रखेंगे जो इंसान को इंसान बनाती हैं। ये हमारी बात सुनेंगे। इन्हें माननीय कहा जाता है। इलाके के वोटर काम कराने के लिए घूमते हैं चिट्ठी अर्जी लेकर, लेकिन माननीयों को माननीय बने रहने की जिम्मेदारी निभानी होगी। संसद में बैठकर व्यक्ति संसदीय नहीं हो जाता, संसदीय होने की वर्जिश में शामिल होना ज़रूरी है। हम आपको देख रहे हैं, देश आपको देख रहा है और ये भी देख रहा है कि Bharatiya Janata Party और प्रधानमंत्री Narendra Modi इस अक्षम्य आचरण पर क्या कार्रवाई करते हैं। अब चलते हैं दूसरी खबर पर। देखिए, समय का फेर है। तीन दिनों से बात हो रही थी कि Narendra Modi के नेतृत्व में देश में एक बड़े और प्रगतिशील फैसले पर मुहर लगी। उनके पॉलिटिकल कैपिटल की और हिम्मत की बात हो रही थी कि सारी राजनीतिक पार्टियों को लगभग उनके प्रस्तावित बिल पर, महिला आरक्षण बिल पर आना पड़ा, हामी भरनी पड़ी और इसको लेकर देश भर की महिलाओं में उत्साह का माहौल भी देखा जा रहा था, राजनीति के किंतु परंतु के विवादों से इतर, और इसको लेकर Narendra Modi की वाहवाही हो रही थी। एक और विषय था जिस पर पूरी दुनिया की नज़र थी, Narendra Modi versus Justin Trudeau. Bharat लगातार ये देख रहा है कि कनाडा में किस तरह से कुछ आतंकी गतिविधियों के चलते दोनों देशों के रिश्ते प्रभावित हो रहे हैं और इसको लेकर भी Narendra Modi के कड़े रुख की चर्चा हो रही थी। लेकिन उन्हीं के पार्टी के एक सांसद का भद्दा बयान और बातचीत का रुख बदल गया, सुर्खियां बदल गई। अगली सुर्खी की तरफ चलते हैं। आज की दूसरी बड़ी खबर, जैसा जिक्र किया, कनाडा। कल भारत सरकार ने कनाडाई मूल के लोगों के लिए हर तरह की वीजा सर्विस बंद की थी। उसके बाद कनाडा के प्रधानमंत्री का नया बयान सामने आया। 21 सितंबर को प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान उन्होंने कहा कि भारत सरकार उनके साथ पारदर्शिता से काम करे और ऐसा कोई भी देश गवारा नहीं करेगा अगर उनके किसी नागरिक, इस केस में Hardeep Singh निज्जर की हत्या उसकी ज़मीन पर कर दी जाए। ट्रूडो ने कहा कि हम उकसाने या समस्याएं पैदा करने के बारे में नहीं सोच रहे, लेकिन हम कानून का शासन स्थापित करना चाहते हैं, कनाडा के नागरिकों की रक्षा चाहते हैं। ट्रूडो फिर इस बात को दोहराते रहे कि भारत सरकार के एजेंट्स ने कनाडा में एक नागरिक को मारा है और आगे ये भी कहा कि उनकी इस विषय पर प्रधानमंत्री Narendra Modi से भी बात हुई, लेकिन भारत सरकार ने साफ कहा कि कनाडा ने उन्हें कोई जानकारी नहीं दी। पर फाइनेंशियल टाइम्स की एक ताज़ा रिपोर्ट आई है। ये रिपोर्ट कहती है कि जब भारत में बीते दिनों जी ट्वेंटी आयोजित किया गया था तो अमेरिका के राष्ट्रपति जो बाइडेन समेत कई नेताओं ने पीएम मोदी से बात की थी। निज्जर की मौत का मुद्दा भी उठाया गया था और पहल की थी ट्रूडो ने। वहीं कनाडा की न्यूज़ एजेंसी सीबीसी ने सूत्रों के हवाले से खबर छापी। खबर में कहा कि निज्जर के मर्डर की डिटेल भारतीय एजेंसी से जुड़े लोगों ने ही कनाडा के अधिकारियों को सौंपी थी। कनाडा के अधिकारी बाकायदा इंडिया आए थे निज्जर की मौत के सिलसिले में। जब कनाडा को ये जानकारी मिली तो जानकारी शेयर की गई फाइव आइज को। पांच देशों का एक खुफिया सूचना ग्रिड फाइव आइज, जिसमें शामिल हैं कनाडा, अमेरिका, यूके, न्यूजीलैंड और ऑस्ट्रेलिया। लेकिन आगे बढ़ने से पहले थोड़ा फाइव आइज के बारे में जान लेते हैं। बार बार जिक्र आ रहा है, क्या है, कैसे काम करता है और उसकी नींव कैसे पड़ी।
पहले सवाल का छोटा जवाब। फाइव आईज पैक्ट पांच देशों के बीच समझौता है इंटेलिजेंस शेयर करने का, सूचना शेयर करने का। कौन से पांच देश हमने आपको बताए। आपने फाइव आईज के बारे में जाना, जासूसी के नेटवर्क के साझा सूचना तंत्र के बारे में जाना, पांच देशों के बारे में जाना। अब सवाल ये कि ये बना कैसे? जवाब आता है दूसरे विश्व युद्ध से। इसमें इटली, जर्मनी और जापान एक साइड से लड़ रहे थे, जिनको एक्सिस फोर्सेस कहा जाता था। अमेरिका, ग्रेट ब्रिटेन जो अब यूके है, फ्रांस और सोवियत यूनियन एक साइड से लड़ रहे थे, इनको एलआई कहा गया, एलआई ग्रुप कहा गया। अमेरिका और यूके की जो खुफिया एजेंसियां थीं, उन्होंने साल 1941 में एक दूसरे के साथ मुलाकात शुरू की। इस मीटिंग में खुफिया जानकारी शेयर की जाती थी। ये सिलसिला युद्ध के खत्म होने तक चलता रहा। साल 1945 में युद्ध खत्म हुआ, तब अमेरिका और यूके ने तय किया कि खुफिया एजेंसी की मीटिंग होती रहनी चाहिए। इसलिए दोनों देशों ने मिलकर साल 1946 में एक अटलांटिक चार्टर पर साइन किया, जिसको यूके यूएसए एग्रीमेंट कहा गया। काम वही था जो विश्व युद्ध के समय कर रहे थे। जो देश इन दोनों देशों के खिलाफ या दुनिया में कहीं भी काम कर रहे हैं या एजेंसियां काम कर रही हैं, उनसे जुड़ी खुफिया जानकारी को एक दूसरे के साथ साझा करना। इसके बाद साल आता है 1948। इस साल इस एग्रीमेंट में एंट्री हुई कनाडा की। 1956 तक आते आते इस अलायंस में ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड की एंट्री भी हो गई। फाइव आईज पूरा हो चुका था। इस अलायंस को दुनिया का सबसे ताकतवर इंटेलिजेंस नेटवर्क कहा गया। इसकी ताकत का अंदाज़ा आप इस बात से लगा सकते हैं कि ये देश एक दूसरे के नागरिकों पर भी नज़र रखते हैं। और ये बात हम नहीं कह रहे, ये बात कही थी एडवर्ड स्नोडेन ने। अमेरिकी खुफिया एजेंसी सीआईए के लिए काम करने वाले एडवर्ड स्नोडेन ने साल 2013 में कई खुलासे किए थे। ये खुलासे अमेरिकी खुफिया सिस्टम की पोल खोलते थे। इसमें स्नोडेन ने कहा था कि फाइव आईज के देश एक दूसरे के नागरिकों पर नज़र रखते हैं और फिर जानकारी आपस में साझा करते हैं, और ऐसा करके वो अपने देश में कानून तोड़ने से बच जाते हैं, क्योंकि एक देश अपने ही नागरिकों को सर्विलांस पर रखने में बहुत सारी दिक्कतों का सामना करेगा। उनकी गतिविधियों को वॉच करना, वो क्या खा रहे हैं, क्या पहन रहे हैं, इंटरनेट पर क्या सर्च कर रहे हैं, चैट में किससे कब क्या बात कर रहे हैं, और तो और उनके फ़ोन में कौन सी फ़ोटो छिपा कर रखी गई है। अब कोई देश अपने नागरिकों का इतना डेटा मॉनिटर करेगा तो बहुत सारे घरेलू और अंतर्राष्ट्रीय नियम तोड़ेगा। कोई दूसरा देश ये काम करेगा, उस देश को सारा डेटा सौंप देगा तो कानूनन कोई अपराध नहीं होगा। आपने फाइव आईज के बारे में जान लिया, हालिया बयान जान लिए ट्रूडो के और हमारे देश की सरकार के भी। अब कोशिशें हो रही हैं बिजनेस के हलकों में और तमाम जगहों पर कि तनाव घटाया जाए। Track two, track three diplomacy की बात हो रही है, लेकिन भारत ने एक विषय पर अपना पक्ष साफ कर दिया है कि आतंकवाद को लेकर किसी भी तरह की हिलावाली नहीं होगी। एस जयशंकर पहुंचे हुए हैं यूएनजीए, जहां पर ट्रूडो ने बयान दिए थे न्यूयॉर्क में यूएन जनरल असेंबली की मीटिंग में। वहां से भारत का रुख और भी सामने आएगा। पर दोनों देशों के बीच तनाव की चपेट में नागरिक आ रहे हैं, चिंताएं फैल रही हैं और तो और गायक और कलाकार भी लपेटे में आ रहे हैं। ऐसा ही एक प्रकरण है जो पिछले कुछ दिनों से सोशल मीडिया पर छाया है।
कनाडा में रहने वाले पंजाबी गायक शुभनीत सिंह उर्फ शुभ, उनका इंडिया टूर कैंसिल हो गया था। वजह बताई गई एक नक्शे पर आधारित कलाकृति जिसमें पंजाब को काले घेरे में दिखाया गया, फिर इल्ज़ाम लगाया गया कि पंजाब के ऊपर नक्शा काट दिया गया। बाद में जब नक्शा शेयर किया गया, साझा किया गया, तो देखा गया लकीरें स्पष्ट थीं और इसका नक्शा काटने से संबंध नहीं था, लेकिन खूब बवाल मचा। अब शुभ ने इस मसले पर अपनी बात रखी है, अपने इंस्टाग्राम पर एक पोस्ट लिखी। उन्होंने लिखा कि मैं भारत में होने वाले अपने शो के रद्द होने से बहुत दुखी हूँ। भारत मेरा भी देश है, मैं यहाँ पैदा हुआ था, ये मेरे गुरुओं और पूर्वजों की धरती है। उन्होंने अपने परिवार, इस धरती की आज़ादी और महिमा के लिए बलिदान देने में एक बार भी नहीं सोचा। पंजाब मेरी आत्मा है, मेरे खून में है। आज मैं जो कुछ भी हूँ पंजाबी होने की वजह से हूँ। पंजाबियों को देशभक्ति का सबूत देने की ज़रूरत नहीं। इतिहास के हर मोड़ पर पंजाबियों ने इस देश की आज़ादी के लिए जान दी है। इसलिए मैं हाथ जोड़कर अनुरोध करता हूं कि हर पंजाबी को अलगाववादी या राष्ट्र विरोधी करार देने से बचिए। शुभ का बयान आने के बाद सामने आए गायक एपी ढिल्लो अक्सर चुप रहते हैं, लेकिन इस मुद्दे पर इंस्टाग्राम पर उन्होंने भी लिखा। लिखते हैं कि एक कलाकार के रूप में अपनी कला पर ध्यान केंद्रित रखना और जो आप पसंद करते हैं वो करना लगभग नामुमकिन हो गया है। मैं सभी लोगों की भावनाओं को ध्यान में रखने की कोशिश करता हूँ, लेकिन ये विवाद ऐसी जगह पहुँच गया जहाँ हमें अपने हर कदम को सोच समझ कर रखना पड़ रहा है, कहीं जाने अनजाने आपस में फूट डालने को बढ़ावा ना मिल जाए। ये कलाकार हैं, ये इनकी फिक्र है, इनका सोचना। हमारा सोचना क्या है कि आपस में बातचीत हो, संवाद हो, किसी को भी देश की संप्रभुता को चुनौती देने का अधिकार ना हो, लेकिन किसी को भी किसी भी बात के लिए फौरी तौर पर फटाक से देशद्रोही भी ना करार दिया जाए। निगहबानी रखी जाए, लेकिन जल्दबाजी नहीं। जहां गड़बड़ है वहां सख्ती बरती जाए, लेकिन सब धान बाईस पसेरी ना तोला जाए। आपने कवियों कलाकारों के बारे में सुना। हिंदी के एक महान कवि हुए हैं धूमिल, उनकी ये कविता सुनिए। वे खेतों में भूख और शहरों में अफवाहों के पुलिंदे फेंकते हैं, देश और धर्म और नैतिकता की दुहाई देकर। कुछ लोगों की सुविधा दूसरों की हाय पर सेकते हैं। वे जिसकी पीठ ठोकते हैं उसकी रीढ़ की हड्डी गायब हो जाती है। वे मुस्कुराते हैं और दूसरे की आंख में झपटती हुई प्रतिहिंसा करवट बदलकर सो जाती है। कवि की बात है, कविता है संसद से सड़क तक। संसद की बात आपने खूब सुन ली, सड़क पर क्या चर्चा हो रही है कमेंट बॉक्स में बताइए। शो में आखिरी में उम्मीद की बात। चेन्नई में फूड डिलीवरी का काम करने वाले लोकेश कुमार, इनके बारे में सुनिए। इन्होंने अपनी गेंदबाजी के वीडियो नीदरलैंड की क्रिकेट टीम को भेजे, जिसका नतीजा ये हुआ कि वो अब टीम के सपोर्ट स्टाफ में शामिल हो गए हैं। जनसत्ता की रिपोर्ट के मुताबिक नीदरलैंड क्रिकेट टीम को वनडे वर्ल्ड कप की तैयारी के मद्देनज़र नेट पर गेंदबाजी करने के लिए कुछ बॉलरों की तलाश थी। टीम ने सोशल मीडिया पर विज्ञापन दिया, लोकेश ने किस्मत आजमाई और नेट गेंदबाज के तौर पर चुन लिए गए। अगर आप में काबिलियत है, अवसरों की तलाश करते रहिए, रास्ता जरूर खुलेगा। आज का The Lallantop Show यहीं समाप्त होता है। अपना, अपनों का और अपनी संसद में हो रही बातचीत का खूब ख्याल रखिए। शुभ रात्रि।